हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Sarkari Prudence 37। जी हाँ दोस्तों, एडवांस डिप्लोमा वोकेशनल कोर्स जो आपका IT networking and cloud computing, ठीक है दोस्तों, इसके जो रजिस्ट्रेशन है, देखिए दोस्तों, इसकी रजिस्ट्रेशन जो डेट है, इसकी रजिस्ट्रेशन डेट जो है तेईस चार दो हज़ार बाईस तक बढ़ा दी गई है। ठीक है दोस्तों, इंक्रीज़ कर दी गई है इसकी रजिस्ट्रेशन डेट। ठीक है दोस्तों, बहुत सारे बच्चे जो कि एडवांस डिप्लोमा वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं दोस्तों, वो सभी लोग इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें दोस्तों। मैं आपको सारी जानकारी बताऊंगा, आपको कितना सैलरी मिलने वाला है, कितना आपको स्टिपेंसी मिलेगा इसमें, ठीक है, एंड आपका ट्रेनिंग के दौरान कितना मिलेगा आपको, एंड जब परमानेंट हो जाएंगे, सारे क्वेश्चन आपके इस video के अंदर रहने वाले दोस्तों। तो जो चैनल पे नया है दोस्तों, वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड एंड बेल आइकन की घंटी को दबाएँ। ठीक है दोस्तों, जितने भी IT student हैं, ठीक है दोस्तों, आपको मैं बता देता हूँ कि जो इसमें आपका जो क्लास, इसमें जो क्लासरूम आपको मिले, जो आपका क्लासरूम जो प्रोग्राम रहने वाला है वो अठारह मंथ का रहेगा। ठीक है दोस्तों, एंड जो इंटर्नशिप रहने वाली है वो सिक्स मंथ की रहेगी, छः महीने की। ठीक है, इंटर्नशिप आपकी कितने की, सिक्स मंथ की रहेगी प्यारे बच्चों। ठीक है, अब बात करते हैं इसके बारे में आगे। ठीक है, यहाँ पे आप थोड़ा नीचे जाना, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे जाइए, स्क्रॉल कीजिए, ये देखिए यहाँ पे क्लासरूम लर्निंग आपकी अठारह मंथ की है और जो इंटर्नशिप है इंडस्ट्री की वो सिक्स मंथ की है। ठीक है प्यारे बच्चों, अब बात आती है कि सर कि जो <clears throat> जो मतलब जितने भी बच्चे इसमें फॉर्म फिल करेंगे, ठीक है, उन बच्चों को क्या होगा, तीन हज़ार रुपये, ठीक है, तीन हज़ार रुपये आपको क्या मिलेगा इसमें, पर पर्सन को मिलेगा ट्रेनिंग के दौरान। जब आप ट्रेनिंग करेंगे तो आपको तीन हज़ार रुपीज़ मिलने वाला है इसके अंदर। अब बात करते हैं कि जो टॉप सेवेंटी बच्चे हैं, टॉप सेवेंटी होंगे, उनका जो परमानेंटली होगा उनको पंद्रह हज़ार रुपये मिलेगा। ठीक है प्यारे बच्चों, पंद्रह हज़ार रुपये मिलने वाला है। तो ठीक है दोस्तों, ये है बात। अब बात करते हैं कि सर इसका सिलेबस एग्ज़ाम पैटर्न क्या है, तो मैं आपको सिलेबस भी बता देता हूँ, अच्छे से क्लियर कर दूंगा इस video के अंदर सिलेबस भी। अब बात करते हैं इसका जो सीबीटी है, ठीक है, इसमें क्या है, सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे टोटल, कितने, हंड्रेड क्वेश्चन। ठीक है, दो घंटे का पेपर रहने वाला है, टू आवर्स का। एंड अब बात करते हैं कि कौन-कौन से सब्जेक्ट, ठीक है, कंटेंट कौन से सब्जेक्ट से पूछे जाएंगे क्वेश्चन। अब मैं आपको बता देता हूँ कि अस्सी क्वेश्चन जो होंगे वो ऑब्जेक्टिव होंगे, किसके, इसमें लॉजिकल, आपका लॉजिकल रीजनिंग होगा, ठीक है, ठीक है, रीजनिंग होगा, रीजनिंग से होंगे क्वेश्चन, जनरल इंग्लिश से होंगे क्वेश्चन आपके। ठीक है प्यारे बच्चों, ठीक है। अब बात करते हैं इसमें जो 20 मार्क्स है, 20 नंबर का आपका क्या पूछेगा, कंप्यूटर आईटी, ठीक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कह लो, या जो कोपा आईटी की जो थ्योरी है, जो कोपा के बच्चे हैं आईटी, कोपा आईटी के जो बच्चे हैं उन, ठीक है, तो उसके सिलेबस के अकॉर्डिंग पूछेंगे इसमें, ठीक है, कोपा आईटी थ्योरी के 20 क्वेश्चन, ठीक है प्यारे बच्चों। तो ये आपका सिलेबस रहेगा इस पेपर के लिए, ठीक है प्यारे बच्चों। अगर आप इस आपने फॉर्म फिल किया है तो आपको नहीं पता है कि तैयारी कैसे करना है, ठीक है प्यारे बच्चों। अगर आप चाहते हैं कि हम इसके ऊपर video बनाएं, ठीक है, आपका जो 100 नंबर का ये जो पेपर है इसके ऊपर अगर आप video बनवाना चाहते हैं कि सर वीडियोज़ लेके आएँ, तो आप मुझे comment बॉक्स में बताना कि सर video लाना चाहते हैं तो मुझे आप बता दीजिए, मैं आपके लिए video प्रोवाइड करूंगा। एंड अच्छा सा अच्छा इसके प्रीवियस ईयर, मैं इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी आपके लिए लेके आऊँगा, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं, ये हो गया आपका कंप्लीट, ठीक है। क्लासरूम प्रोग्राम भी हमने बता दिया आपको, ठीक है, एंड सीबीटी इसका एग्ज़ाम पैटर्न भी बता दिया आपको, सैलरी भी बता दी प्यारे बच्चों आपको। अब बात आती है एडमिट कार्ड। एडमिट कार्ड जब भी आएंगे आपके, वो हम आपको अगले video के माध्यम से सारी चीज़ समझा देंगे प्यारे बच्चों, ठीक है। तो जितने भी डिप्लोमा आईटी, ठीक है, एडिट के जितने भी कैंडिडेट है, जिसने भी फॉर्म को फिल किया है, ठीक है प्यारे बच्चों, आपको अगर ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है दोस्तों तो सब्सक्राइब करना मत भूलना चैनल को, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ और मॉक टेस्ट की सीरीज़ के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।